नमस्कार, मैं हूं Narendra और आपका स्वागत है fearless study mantra YouTube channel पर। तो साथियों, जैसा कि मैंने percentage का पार्ट वन अपलोड कर चुका हूं दस क्वेश्चनों का, ये दूसरा पार्ट है। अगर आपने वो पार्ट अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप उस पार्ट को देख सकते हो। और ये दूसरा पार्ट उसी क्रम में लेके आया हूँ। और ये mathematics का हर परीक्षा के लिए, कोई परीक्षा दो, चाहे यूपी सुपर टेट दो, MPTET दो, सी टेट दो, यूपी टेट दो, तुम्हारा रेलवे ग्रुप डी, एनटीपीसी, कोई भी परीक्षा आप दोगे सबके लिए एप्लीकेबल है ये, ठीक है, सबके लिए लागू होगा। बहुत अच्छे तरह से मैं समझा रहा हूँ आपको, इतनी शॉर्ट trick में आपको समझ में आना चाहिए ये चीज़ें, ठीक है। अब देखो, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार को चालीस परसेंट मत लेकर पंद्रह हज़ार मतों से वो हार गया। जीतने वाले उम्मीदवार को कितने मत मिले ये पूछ रहा है। अब एक बात बताओ मेरे को, कितना, एक होता है विनर और एक होता है लूजर। विनर को मिले हैं तुम्हारे, लूजर को मिले हैं चालीस परसेंट। कितने मिले हैं? चालीस प्रतिशत। और विनर को कितने मिले होंगे? साठ परसेंट। कॉमन सेंस की बात है, अगर एक चालीस परसेंट वोट ले रहा है सौ में से, दूसरा साठ परसेंट वोट लेगा, ठीक है, सौ परसेंट माना जाता है हमेशा। अब बताओ दोनों का अंतर कितना है? अंतर है तुम्हारा बीस परसेंट। अरे है कि नहीं, साठ और चालीस का अंतर बीस परसेंट, और बीस परसेंट ये अंतर किसके बराबर है? ये है पंद्रह हज़ार के। किसके बराबर है? पंद्रह हज़ार वोटों के। अब ये, ये क्या पूछ रहा है, जीतने वाले उम्मीदवार को कितने मत मिले? भाई जीतने वाला उम्मीदवार तो ये है ना, इसे साठ मिले हैं, और इसे साठ बनाने के लिए अगर मैं तीन का गुणा कर दूं यहाँ पे तो ये साठ बन जाएगा। अगर इधर गुणा किया है तो इधर भी तो गुणा करना पड़ेगा आपको, तो इधर भी तीन का गुणा कर दो आप, कितना हो जाएगा? पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है, कितना हो गया? पैंतालीस हज़ार। और पैंतालीस हज़ार कौन सा है? Option number C, option number C इसका पैंतालीस हज़ार। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन भी चुनाव का ही है। देखो क्या कह रहे हैं, दो उम्मीदवारों के एक चुनाव में कुल पचहत्तर सौ मत पड़े। कितने? पचहत्तर सौ, सात हजार पाँच सौ मत पड़े, ठीक है। इन मतों में से बीस परसेंट अवैध घोषित हो गए। बताओ सौ परसेंट मत हो, बीस परसेंट अवैध घोषित हो गए, कितने बचे? अस्सी। तो इसका अस्सी परसेंट निकालो, अस्सी बट्टे सौ, अस्सी बट्टे सौ, जीरो से जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, इसका गुणा कर दो इसमें, तो जीरो आठ पंजे चालीस, हासिल लगे चार, आठ सत्ते छप्पन और चार साठ, कितना हो गया? ये छः हज़ार मत रह गए तुम्हारे कौन से? वैलिड, ठीक है, ये समझ में आना चाहिए तुमको। यदि एक उम्मीदवार को वैध मतों का कितना मिला? पचपन परसेंट मिला। अगर एक को पचपन मिला है तो दूसरे को कितना मिला होगा? पैंतालीस। ये कॉमन सेंस की बात है, सौ में से अगर एक को पचपन मिला है वैलिड का तो दूसरे को पैंतालीस मिला होगा। तो दूसरे उम्मीदवार को कितने वैध मत मिले ये पूछ रहा है। बताओ टोटल मत कितने हैं? छः हज़ार हैं वैध, वैध की बात कर रहा हूँ, टोटल की बात नहीं कर रहा हूँ। इंटू कितना है ये? पैंतालीस परसेंट। दूसरे वाले को कितना मिला है? पैंतालीस है ये, ठीक है, पैंतालीस बट्टे सौ, percentage है तो सौ हो जाएगा। काटो जरा इसको, काट दो, जीरो से दो जीरो कट गए। अब जीरो से जीरो कट गए तो बस गुणा ही तो करना है, करो गुणा जरा, जीरो छः पंजे छः पंजे तीस, हाँ से लगे तीन, छः चौक चौबीस और तीन सत्ताईस, कितना हो गया ये? सत्ताईस सौ। सत्ताईस सौ ऑप्शन कौन सा है? Option number A, option number A इसका करेक्ट हो जाएगा। तो दूसरे वाले उम्मीदवार को सत्ताईस सौ मत मिले हैं। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये है, एक आयत की लंबाई साठ परसेंट वृद्धि कर दी जाए गई, इसकी चौड़ाई में कितने परसेंट की कमी करनी होगी कि आयत का क्षेत्रफल पूर्ववत रहे। अब तुम्हें मालूम होना चाहिए, अगर मैं आयत बनाने की कोशिश करूं, ये आयत है, ठीक है, आयत में एक होती है लंबाई और एक होती है चौड़ाई। अगर एक चीज़ को बढ़ाओगे तो दूसरी चीज़ तुम्हें घटानी पड़ेगी, तभी तुम्हारा एरिया, जो एरिया होता है वो मेंटेन रह पाएगा, ये ध्यान रखना। अब बताओ एक में कितने परसेंट की वृद्धि कर दी? साठ की, यहाँ लिख लो नीचे कितना है साठ प्रतिशत। अब आपको मालूम होना चाहिए साठ परसेंट की फ्रैक्शन कितनी, साठ बटे सौ, तो बीस तिया साठ और बीस पंजे सौ, तीन बटे पाँच हो गई। क्या कह रहा है इसमें एक वृद्धि हो रही है, अगर वृद्धि हो रही है तो पाँच में तीन जोड़ दो, कितना हो गया तीन बटे आठ, और तीन बट्टे आठ कितनी किसकी फ्रैक्शन होती है साढ़े सैंतीस परसेंट की, या तो सौ का गुणा करके देख लेना आप, साढ़े सैंतीस प्रतिशत। तो ऑप्शन कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये है, क्या कह रहा है, छः लीटर नमक के घोल में पाँच परसेंट नमक है। बताओ छः में पाँच परसेंट नमक है तो बताओ छः पंजे तीस, अब परसेंट का लगाओगे तो पॉइंट कहाँ पहुंच जाएगा यहाँ पर, तो पॉइंट तीस या पॉइंट थ्री जीरो क्या है, नमक है, क्या है ये, साल्ट है, इसमें इसमें है साल्ट, ठीक है, ये हो गया। और बाद बाकी क्या होगा, वो तो पानी होगा। इससे इसमें बाष्पीकरण द्वारा एक लीटर पानी भाप बन गया। बताओ छः लीटर था, एक लीटर भाप बन गया, टोटल कितना बचा पाँच, इस पाँच को लिख लो नीचे, पाँच बचा। शेष बचे घोल में नमक का प्रसन्न बताओ। अब बताओ नमक है कितना, पॉइंट थ्री जीरो इंटू कितना भाई सौ परसेंट, ये तो होता है। अब जरा काट पीट करो इसकी, जीरो से यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो जीरो बढ़ जाएंगे, दो जीरो से दो जीरो कट गए, तो पाँच से तीस कितनी बार कटा, छः परसेंट, कितना हो गया छः प्रतिशत। कौन सा ऑप्शन है, option number D, option number D इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है ये, क्या कह रहा है, किसी वर्ग की प्रत्येक भुजा तीस परसेंट वृद्धि करने पर इसके क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। एक बात बताओ मेरे को, वर्ग का मतलब तो सारी भुजा बराबर, ये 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 सब बराबर होती है, मतलब ए है तो सारी ए हो जाएंगी। अगर तीस परसेंट की एक में वृद्धि करोगे और दूसरे में वृद्धि होगी तो इसका क्षेत्रफल क्या होता है, अगर क्षेत्रफल की बात करूं तो एरिया होता है इसका ए स्क्वायर, ठीक है, भुजा स्क्वायर होता है। अगर भुजा स्क्वायर है तो मैंने बताया था पिछले वाले वीडियो में कि एक फार्मूला ध्यान रखना आप, x प्लस माइनस वाई और plus minus x into Y बटे सौ। इस फॉर्मूले को ध्यान रखोगे हमेशा निकल के आ जाएगा। दो वैल्यू हैं तो दो वेरिएबल लगा दो, तीस परसेंट की वृद्धि एक बार प्लस तीस परसेंट की वृद्धि दूसरी बार। बताओ प्लस प्लस और प्लस का गुणा प्लस ही होगा, और तीस इंटू तीस बट्टे कितना, बट्टे में सौ, जीरो से जीरो कट गया, जीरो से जीरो कट गया, तीस और तीस साठ और तीन तिया नौ, कितना हो गया सिक्सटी नाइन प्रतिशत। बताओ कौन सा ऑप्शन है सिक्सटी नाइन परसेंट, ये ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। ठीक है, आशा करता हूँ समझ में आता होगा आपको ये। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर ये क्या कह रहा है, नौ मिलीलीटर लोशन में पचास परसेंट एल्कोहल, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। इसमें कितना पानी और डाला जाए, यहाँ ध्यान रखना क्या चीज़ मिलाई जा रही है, बस तीस परसेंट एल्कोहल वाला लोशन बन जाए। देखो सबसे पहले ये छोड़ दो, यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। कितना हमें पानी डाला जाए तो पानी का परसेंट पूछ रहा है। मान लो वाटर इसमें अगर पचास परसेंट एल्कोहल है तो पचास परसेंट पानी रहा होगा इसमें, बिल्कुल सही बात है। कितना पानी और मिलाया जाए, मैं कहता हूँ कि इसमें सौ परसेंट पानी मिला दो। कितना मिला लो, सौ परसेंट। एल्कोहल इसमें कितना है, तीस परसेंट, एलिगेशन लगा रहा हूँ उसमें, एल्कोहल तीस है तो वाटर कितना रहा होगा इसमें, सत्तर। वाटर वाटर पर निकाल दो, जरा निकालो, सौ में से सत्तर गए बचे तीस, ठीक है, और सत्तर में से पचास गए बचे बीस, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया। अब एक बात बताओ मेरे को, शुरुआत में था कितना, नौ, तो बताओ नौ लाने के लिए इसमें तीन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कि नहीं, तीन तिया नौ। अगर इस, इसमें तीन का मल्टीप्लाई किया है तो इधर भी तो तीन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो तीन दूनी छः, छः एम एल कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। बात समझ में आई आपको? ठीक है, एलिगेशन लगाया कुछ नहीं किया, जिस पे निकलवाया वही निकालना है आपको। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये है, क्या कह रहा है, दूध तथा पानी के 40 लीटर मिश्रण में 10% पानी है, इसमें इस मिश्रण में कितना पानी डाला जाए। मैंने कहा था यहाँ देखना है क्या करना है। अब देखो वाटर निकालना है, वाटर और वाटर, ठीक है, कितना पानी है इसमें, 10% पानी है, इसमें कह ही दिया इसने 10% पानी है। कितना पानी डाली जाए, हमेशा मैंने बताया 100% डालो, हम 100% डाल दिया, डाला जाए तो नए मिश्रण में 20% पानी बन जाए। कितना, 20। जरा करो बताओ, 20 में से 10 गए तो 10 बचे, ठीक है, और 100 में से 100 में से 20 गए तो कितना बचे, 80। जीरो से जीरो काट दो, ठीक है, जरा कलर चेंज करता हूँ इसका, तो बताओ 8 सेपरेट क्या आ गया, 8। शुरुआत में पानी कितना है, 40 लीटर दो क्या है, मिश्रण है, तो बताओ 40 बनाने के लिए इसमें 5 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, आठ पंजे चालीस, चालीस लीटर है ये, शुरुआत में मिल गया हमको, लेकिन हमें तो ये पूछ रहा है, तो 5 का मल्टीप्लाई इसमें भी तो करना पड़ेगा, तो पाँच एकन पाँच क्या हो जाएगा, 5 लीटर।
क्या हो जाएगा? पाँच लीटर। पाँच लीटर ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। बहुत ही शॉर्ट ट्रिक में आपको मैं क्वेश्चन बता रहा हूं आपको। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन है ये, क्या कह रहा है? पाँच लीटर अल्कोहल तथा पानी के मिश्रण में चालीस लीटर क्या है, चालीस परसेंट अल्कोहल है। इसमें एक लीटर पानी डालने के बाद नए मिश्रण में अल्कोहल का परसेंट कितना हो जाएगा? एक बात बताओ मेरे को, पाँच लीटर था शुरुआत में जो अल्कोहल और पानी का मिश्रण, और इसमें कितना है, कह रहा है कि इसमें पानी के मिश्रण में चालीस परसेंट अल्कोहल है। बताओ चालीस परसेंट का मतलब है चार पंजे बीस, चार पंजे बीस और दो जीरो कट जाएंगे किससे, परसेंट से, तो कितना लीटर है इसमें? अभी अल्कोहल है दो लीटर। इस घोल में एक लीटर पानी डालने के बाद टोटल पहले पाँच था, एक लीटर पानी डाल दिया तो टोटल कितना हो गया अब छः। डालने के बाद नए मिश्रण में अल्कोहल का परसेंट बताना है, तो अल्कोहल है कितनी, दो, तो दो एकन दो, दो तिया छः, और एक बटे तीन का मतलब होता है तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट। बात समझ में आ रही है आपको? ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है ये, क्या कह रहा है? ताजे फल में अड़सठ परसेंट पानी है। अगर अड़सठ परसेंट पानी है ताजे फल में तो बत्तीस परसेंट पल्प रही होगी इसमें, ठीक है, गूदा कितना होगा बत्तीस परसेंट। और सूखे फल में बीस परसेंट पानी है, क्योंकि पानी तो घट बढ़ सकता है लेकिन जो उसका गूदा है वो निश्चित रहता है। कितना है बीस परसेंट, तो गूदा कितना रहा होगा अस्सी परसेंट। अरे बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? कह रहा है सौ किलोग्राम ताज़ा फलों से कितने सूखे फल प्राप्त किए जा सकते हैं, तो बताओ अस्सी बराबर बत्तीस के है, तो एक बराबर कितने के रहा होगा बत्तीस बट्टे अस्सी, ठीक है। और कितना निकालना है तुमको, निकालना है भैया सौ, तो सौ बराबर कितना हो जाएगा बताओ, लगा दो इसमें, सौ बराबर कितना हो जाएगा, जीरो से जीरो कट गया, आठ चौक बत्तीस, चार ढाई चालीस, कितना मिलेगा तुमको चालीस किलोग्राम। ऑप्शन नंबर बीस का समझ में आएगा, ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाएगा, ठीक है। आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है ये, क्या कह रहा है, ताजे फलों में 80 परसेंट पानी है। मैंने बताया 80 परसेंट पानी तो भैया बेकार होता है, बेफा होता है, पानी से कोई फर्क नहीं पड़ता है, पानी तो उड़ जाता है, घट बढ़ जाता है, लेकिन जो उसका गूदा रहता है वो निश्चित रहता है। 80 परसेंट पानी है तो 20 परसेंट क्या रहा होगा इसमें, इसमें गूदा है कि नहीं 20 परसेंट, सही है। और सूखे अंगूरों में 10 परसेंट पानी है, तो भैया इसमें गूदा रहा होगा 90 परसेंट। ये समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यदि सूखे अंगूरों का भार 250 किलोग्राम है तो ताज़ा अंगूरों का भार कितना होगा, इसमें उल्टा पूछ रहा है, तो 20 परसेंट बराबर इतना है तो एक परसेंट बराबर कितना हो जाएगा नब्बे बट्टे बीस परसेंट। परसेंट तो दोनों तरफ समान है, कोई दिक्कत नहीं है। तो कितना पूछ रहा है ढाई सौ किलोग्राम, जरा लगा दो ढाई सौ किलोग्राम, लगाओ जरा, जीरो से एक जीरो कट गया, अब जरा इसका गुणा कर दो, पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस, पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस, जीरो तो है ही ऊपर, बट्टे दो का भाग लगाना है, दो का भाग लगाओगे, दो एकन दो, दो एकन दो, दो दूनी चार, दो पंजे दस, कितना मिलेगा? ग्यारह सौ पच्चीस किलोग्राम। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। ठीक है, ये भी समझ में आ गया होगा आपको। एक लास्ट सवाल और बचा है इसका, देखो ये क्या कह रहा है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, कितने? दो। इस चुनाव में अड़सठ मद मत जो हैं अवैध घोषित कर दिए गए, जीतने वाले उम्मीदवार ने बावन परसेंट मत प्राप्त किए। कितने प्राप्त किए? एक जो विनर है, विनर को कितने मिले? बावन प्रतिशत, ठीक है, मिल गए भाई। दूसरे को भाई लूजर रहा होगा उसको कितने मिले होंगे? अड़तालीस परसेंट। ये कॉमन सेंस की बात है, अगर सौ परसेंट टोटल है तो एक को बावन मिल गए तो दूसरे को अड़तालीस। बताओ दोनों का अंतर कितना है? अंतर है चार परसेंट का। और कह रहा है कि अट्ठा अठानवे मतों से जीत गया, तो चार परसेंट का जो अंतर हमारे हिसाब से है उसके हिसाब से कितना है? नाइन्टी एट। तो काटो जरा, काटने की कोशिश करते हैं, तो दो दूनी चार और ये उनचास दूनी अठानवे। अब इसको सौ बनाना है, सौ बनाऊंगा तो पचास का गुणा कर दूँ उधर और इसको भी पचास का गुणा कर दूँ, करो जरा गुणा, इसका हो जाएगा सौ परसेंट। ये कितना हो जाएगा? सौ परसेंट। ये कितना हो जाएगा? जीरो पाँच निम पैंतालीस के पाँच हासिल लगे चार, पाँच चौक बीस और चार चौबीस, चौबीस सौ पचास। क्या ये आंसर है? नहीं, इसमें पूछ रहा है कुल कितने मत उसने प्रयोग किए। भैया चौबीस सौ पचास मत तो ये मिले हैं वैलिड वाले, लेकिन जो अड़सठ मत रह गए इनवैलिड वाले वो भी तो जोड़ो, क्योंकि उसने कहा कुल चाहिए मेरे को। तो बताओ आठ पाँच और छः ग्यारह का एक हासिल लगा एक, चार और एक पाँच, और बताओ दो, पच्चीस सौ अठारह। कौन सा ऑप्शन है? Option number A, option number A. तो साथियों सारे के सारे मैंने क्वेश्चन आपको करा दिए, एक भी क्वेश्चन मैंने ऐसा नहीं है कि जो बहुत लॉन्ग मेथड से बताया हो, शॉर्ट trick से बताता हूँ सारे क्वेश्चन में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दिया करो, साथियों तक शेयर करो, जिससे मेरा चैनल ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और मालूम पड़े कि किस प्रकार से मैं पढ़ा रहा हूँ। ठीक है साथियों, और चैनल पर अगर पहली बार आते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन जरूर दबा देना, जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। ठीक है, धन्यवाद साथियों।